हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel exam warriors begins में। देखिए, अब एक लंबे इंतजार के बाद फाइनली यहाँ पर अब पार्ट पैनल टू का जो है ना पूरा का पूरा रिजल्ट जो है वो पब्लिश कर दिया गया है। तो बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी साथियों के लिए जो कि पार्ट पैनल टू का वेट कर रहे थे और अब जो है आपका इंतजार जो है वो अब खत्म हो चुका है। बाद में यहाँ पे हम आपको बताने वाले हैं कि जो है सेकेंड DV अब क्या आएगी, क्योंकि पार्ट पैनल टू आने के बाद हमें देखना है कि कितनी सीटें जो हैं वो अभी भी वैकेंट रह गई हैं। क्या पार्ट पैनल थ्री आएगा या फिर सेकेंड DV जो है कट ऑफ कम करके कराई जाएगी। तो ये कुछ इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो बहुत बड़ी यहाँ पर नोटिफिकेशन आई है, तो आप सभी साथियों जरूर इसको पूरा देखिएगा और इन्फॉर्म करिएगा कि जिन भी साथियों का इसमें सिलेक्शन हुआ है जरूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। इसके अलावा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर आप इसे लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दिखाते हैं कौन से जोन ने अपनी यहाँ पर पार्ट पैनल टू जो है रिजल्ट वो पब्लिश किया हुआ। तो देखिए यहाँ पर अगर हम पार्ट पैनल टू की बात करें तो ये आप देख सकते हो कि south western railway Hubli zone की तरफ से यहाँ पर पार्ट पैनल टू जो है वो रिजल्ट यहाँ पे पब्लिश किया गया है। तो बिल्कुल आपको जो है सभी साथी काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे, हर एक वीडियो में पूछा भी जा रहा था कि हुबली जोन का जो है वो रिजल्ट पार्ट पैनल टू कब तक आने वाला है, क्योंकि जो पिछला पब्लिश रिजल्ट किया गया था पार्ट पैनल वन उसमें काफ़ी कम छात्रों का जो है ना वहाँ पे रिजल्ट दिया गया था, सिर्फ एक हज़ार सत्तर छात्रों का जो है पार्ट पैनल वन में नाम आया था। इसकी वजह से काफ़ी सारे जो वैकेंट सीटें थी उसके बारे में काफ़ी सारे जो स्टूडेंट थे वो पूछे जा रहे थे कि पार्ट पैनल टू कब आएगा। काफ़ी देर से आप सभी साथी इंतजार कर रहे थे, तो देख लीजिए अब पार्ट पैनल टू जो है वो यहाँ पे पब्लिश किया जा चुका है और जो भी छात्र इन लिस्ट में शामिल हैं उन सभी छात्रों को मेरी तरफ से का, काफ़ी सारी बधाइयाँ। आप सभी लोग जो हैं इस लिस्ट में अपना रोल नंबर जरूर आप लोग चेक कर लीजिएगा। तो चलिए इसमें देखते हैं क्या-क्या बातें बताई गई हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहली बात यह है कि ये आज के डेट यानी दो मई को जो है ये रिजल्ट पब्लिश किया गया है, जिसमें बताया गया कि based on the result of computer based CBT during the period of सत्रह अगस्त, ये सारी डिटेल्स दी गई हैं। इस तरीके से एग्जाम हुए थे और इसमें बोला गया part panel two of the पाँच हज़ार एक सौ बावन कैंडिडेट। आप समझ सकते हो बहुत बड़ा ये रिजल्ट है, पाँच हज़ार एक सौ बावन छात्रों का एक साथ यहाँ पे पार्ट पैनल टू जो है रिजल्ट पब्लिश किया गया है। तो एक बहुत बड़ी ये बात है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट का यहाँ पे चयन हुआ है और सबसे बड़ी अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर आपको कौन सा पोस्ट जो है वो मिला है ये आपको यहाँ पे बता दिया गया है। ठीक है, तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो भी छात्र हैं उन सभी के रोल नंबर जो है वो यहाँ पे दिए गए हैं, पोस्ट वाइज अरेंज किया गया है। तो ये जो पहला जो दिया कैटेगरी नंबर वन जो कि असिस्टेंट वर्कशॉप था आर डब्ल्यू एफ, यहाँ पर ये सभी छात्रों के रोल नंबर्स दिए गए हैं और इसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है कुल एक सौ पच्चीस छात्रों का जो है सिलेक्शन हुआ है। तो आप सभी एक सौ पच्चीस छात्रों को देखिए बहुत सारी बधाइयाँ। आप सभी लोग जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपका जो है सिलेक्शन हो गया है।
ठीक है, इसके अलावा जो है इस कैटेगरी नंबर वन में ही assistant workshop S W R जो था उसमें देखिए कितने सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। तो यहाँ पर कुल 109 छात्रों का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। देखिए इस वीडियो के अंत में हम ये जानेंगे कि यहाँ पर अभी कितनी जो सीटें हैं वो वैकेंट रह गई हैं और क्या पार्ट पैनल टू थ्री आएगा या फिर सेकेंड DV कंडक्ट कराई जाएगी, तो इसके ऊपर चर्चा करेंगे, तो जरूर इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। इसके अलावा देखिए कैटेगरी नंबर थ्री की बात करें तो देखिए असिस्टेंट सी एंड डब्ल्यू जो कि एस डब्ल्यू आर से है और इसमें जो है टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट की बात करें तो आप देख सकते हो काफ़ी लंबी लिस्ट है और इसमें जो है टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट जो है वो पाँच सौ अड़सठ छात्रों का यहाँ पे सिलेक्शन हो रखा है। इसके अलावा आप देखते हैं असिस्टेंट डिपोट में यहाँ पर फोर्टीन कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। तो जो भी कैंडिडेट जिसके अकॉर्डिंग अपना पोस्ट प्रायोरिटी डाले हुए थे, जिनका नंबर जिसके अकॉर्डिंग था, इसके अलावा जिनका मेडिकल स्टैंडर्ड जिसके अकॉर्डिंग था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सिलेक्शन हो रखा है और उन सभी छात्रों के नाम यहाँ पे लिस्ट में पब्लिश किए गए हैं। कैटेगरी नंबर फोर में ही असिस्टेंट डिपोट में आप देख सकते हो चौंतीस छात्रों का यहाँ पे सिलेक्शन हो रखा है। इसके अलावा अगर assistant loco shed diesel S W R की बात करें तो देखिए यहाँ पर कितने छात्रों का यहाँ पे लिस्ट में आया नाम है, तो यहाँ पर कुल एक सौ चौदह छात्रों का लिस्ट में नाम है। इसके अलावा असिस्टेंट लोको शेड इलेक्ट्रिकल की बात करें तो देखिए इसमें यहाँ पर कुल 66 कैंडिडेट का जो है वो सिलेक्शन हो रखा है। वहीं असिस्टेंट पॉइंटमैन की बात करें तो देखिए इसमें असिस्टेंट पॉइंटमैन की काफ़ी सारी वैकेंसी थी, तो इसकी वजह से यहाँ पर भी काफ़ी सारे छात्रों का लिस्ट में नाम दिया गया है। अगर हम टोटल कैंडिडेट की बात करें तो असिस्टेंट पॉइंट्समैन में ही केवल आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट की अगर बात करें तो आप देखिए यहाँ पर कितने सारे छात्रों का यहाँ पे रोल नंबर्स यहाँ पे दिए गए हैं। तो बहुत सारे छात्रों का जो है ना असिस्टेंट पॉइंट्समैन में यहाँ पे सिलेक्शन हो रखा है और आप देख सकते हो केवल और केवल असिस्टेंट पॉइंट्समैन में ही यहाँ पर एक हज़ार बयालीस छात्रों का नाम यहाँ पे दिया गया है। तो बहुत सारी बधाइयाँ हैं, बहुत सारा कॉन्ग्रेचुलेसन है आप सभी छात्र जिनका भी इस लिस्ट में रोल नंबर्स यहाँ पे सामने आए हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पे कैटेगरी नंबर नाइन की बात करें तो असिस्टेंट सिग्नल एंड टेलीकॉम की बात करें तो मात्र एक ही छात्र का यहाँ पे नंबर रोल नंबर आया हुआ है। इसके अलावा असिस्टेंट सिग्नल एंड टेलीकॉम की बात करें तो देखिए इसमें कुल एक सौ सैंतालीस छात्रों का यहाँ पे रोल नंबर शामिल किया गया है। इसके अलावा असिस्टेंट ट्रैकमैन मशीन की बात करें जो कि सब हर एक जगह पे आप देख सकते हो कि असिस्टेंट ट्रैकमैन की जो नंबर ऑफ पोस्ट है सभी जोन में काफ़ी ज़्यादा है और इस वजह से यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा पोस्ट है और इसमें सबसे ज़्यादा छात्रों का जो है सिलेक्शन हुआ है। हालांकि यहाँ पर एस डब्ल्यू आर था शायद ये, जिसकी वजह से नंबर कम है, अ, मतलब कम नंबर ऑफ स्टूडेंट है। इसके अलावा अगर ट्रैकमैन की दूसरी लिस्ट भी है इसमें, उसमें आप देखिएगा तो यहाँ पर तो तीन सौ छत्तीस है, लेकिन दूसरी वाले में भी दिखाएंगे। इसके अलावा student T L and A C की बात करें तो देखिए इसमें कितने छात्र हैं, तो यहाँ पे दो सौ पंद्रह छात्र हैं। इसके अलावा इसमें T L and A C workshop की बात करें तो यहाँ पे छब्बीस कैंडिडेट हैं और S N T L A C and workshop S W R की बात करें तो यहाँ पे मात्र सत्रह छात्रों को यहाँ पे सिलेक्शन किया गया है। इसके अलावा इसमें T D T R D की बात करें तो देखिए यहाँ पर टी आर डी में कितने छात्र हैं यहाँ पे, आप देख सकते हो 215 छात्रों की लिस्ट में यहाँ पे नाम आई है। तो काफ़ी सारे छात्रों का जो है अलग अलग पोस्ट पर यहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट का जो सिलेक्शन हो रखा है। देखिए हॉस्पिटल असिस्टेंट की बात करें तो देखिए यहाँ पर 16 छात्रों का यहाँ पे भी रोल नंबर्स यहाँ पे शामिल किए गए हैं। तो देखिए जो भी छात्रों का यहाँ पे रोल नंबर्स आया अपनी कैटेगरी के साथ जरूर बता दें कि आपकी कौन सी कैटेगरी कौन सी पोस्ट में आपका जो है सिलेक्शन हुआ है, तो वो जरूर मुझे आप कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा। इसके अलावा यहाँ पे देखिए ट्रैक मेंटेनर ग्रेड फोर की बात कर रहा था मैं, जिसमें सबसे सभी जगहों पे सबसे ज़्यादा वैकेंट पोस्ट हैं, तो इस वजह से इस पर नंबर ऑफ कैंडिडेट भी काफ़ी ज़्यादा सिलेक्शन लिए हुए हैं। तो आप देख सकते हो ये बहुत लंबी लिस्ट है यहाँ पर, और इसमें जो number total number of candidate हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हो। देखिए पूरी की पूरी लिस्ट है, और यहाँ पर जो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट सिर्फ और सिर्फ ट्रैक मेंटेनर ग्रेड फोर की बात करें तो 1970 छात्रों का जो है यहाँ पे नंबर टोटल नंबर सिलेक्शन हुआ है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कुल पाँच हज़ार एक सौ बावन छात्रों का ये पार्ट पैनल टू जो है रिजल्ट जो है पब्लिश किया गया है। अब इसके बाद देखिए जो बातें लिखी गई हैं उसको देख लीजिए। यहाँ पे लिखा गया this panel part panel is purely provisional and does not confer upon candidate any right for appointment in railways. कुल मिलाकर वही है कि अगर कहीं भी किसी भी तरह के माल प्रैक्टिस और कुल भी इलीगल एक्टिविटीज पाई जाती है तो जो है वो इन पे कार्रवाई की जा सकती है। इस तरह की बातें हमेशा ये लिखते हैं, आपको पता ही है। इसके अलावा अगर आप दूसरी पॉइंट पढ़े तो इसमें लिखा गया offer appointment will be sent separately by the respective division. तो ठीक है, तो अपॉइंटमेंट लेटर जो है आपके घर पे पहुंच जाएगा, ज्वाइनिंग लेटर जो है कुछ समय बाद आपको मिल जाएगा। इसके अलावा all original certificate will be checked again. तो जो भी डॉक्यूमेंट DV के टाइम पे आपके चेक हुए थे वो दोबारा से चेक होते ही हैं, ठीक है। ज्वाइनिंग के टाइम पे भी बहुत सारे जो डॉक्यूमेंट्स वो आपसे मांगे भी जाते हैं, तो जब आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा तो उसमें वो सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट आपको दी जाएगी, जिससे आप पढ़ करके अपना डॉक्यूमेंट तैयार कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आगे देखते हैं remaining vacancies will be filled. यहाँ पे देखिए इनका कहना है कि कुछ सीटें जो है अभी भी वैकेंट हैं, will be filled after receiving the medical fitness of the candidate and by calling additional candidate. तो देखिए यहाँ पे एक चीज़ इन मेंशन किया है इन्होंने, जिसकी वजह से पता चलता है कि यहाँ पर बहुत सारी सीटें हैं जो रिमेनिंग हैं और कुछ छात्र ऐसे हैं जिनका मेडिकल फिटनेस रिपोर्ट अभी तक इनको मिला नहीं है। तो जब वो मिल जाएगा तो उसके बाद उनका जारी किया जाएगा। और कुछ छात्रों के एडिशनल कॉलिंग की भी बात करते हैं, इस वजह से आप कह सकते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि calling additional candidate for document verification to fill the vacancies arising out of absent और रिजेक्शन। तो जितने भी छात्र रिजेक्ट हुए हैं या फिर एब्सेंट हो गए हैं, उनकी वजह से काफ़ी सारी सीटें जो हैं वो अगर वैकेंट रह जाती हैं या फिर रहेंगी ही, इसी वजह से इन्होंने इसको चेंज को मेंशन किया है, तो एडिशनल कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। That means ये क्लियरली हो जाता है कि सेकंड DV जो है यहाँ पर कंडक्ट कराई जाएगी। तो जो भी छात्र यहाँ पर हैं जिनका कुछ पॉइंट्स ऑफ नंबर की वजह से कम रह गया है, नहीं आया हुआ था, तो आप जरूर इस बात को ध्यान में रखें कि सेकंड DV जो है यहाँ पे कंडक्ट कराई जाएगी और मे भी आपका रोल नंबर उसमें शामिल हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें थी। अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर अगर हम वैकेंट सीटें की बात करें कि अभी तक कितनी वैकेंट सीटें रह गई हैं, तो देखिए कि पिछला बार जो आया था पार्ट पैनल वन उसमें एक हज़ार सत्तर छात्रों का जो है रिजल्ट पब्लिश किया गया था और अभी जो है पाँच हज़ार एक सौ बावन छात्रों का रिजल्ट दिया गया है। और इस तरीके से अगर इसको टोटल किया जाए तो आप देख सकते हो कि ये कितने होते हैं, छः हज़ार दो सौ बाईस छात्र जो है अब तक पार्ट पैनल में रिजल्ट पब्लिश हो चुका है। वहीं अगर हम टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पर हुबली जोन में सात हज़ार एक सौ सड़सठ जो है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है और इसमें से अगर छः हज़ार दो सौ बाईस को अगर हम माइनस कर देते हैं तो आप देख सकते हो कि इसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट जो है वो कितने बचते हैं, तो नौ सौ पैंतालीस के लगभग अभी जो सीट है वो वैकेंट रह जाएगी। तो आपको देख सकते हो कि अभी भी नौ सौ पैंतालीस सीटें यहाँ वैकेंट रह सकती। तो नौ सौ पैंतालीस जो है, ऐसा नहीं हो सकता कि पूरे के पूरे नौ सौ पैंतालीस जो सीट है वो मेडिकल फिट जो फिटनेस जो कैंडिडेट पेंडिंग में हो गए हैं इनकी वजह से ये पूरा का पूरा फिल हो जाएगा, ऐसा तो कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि मेडिकल में जो फिटनेस की जो पेंडिंग होती है वो बहुत ज़्यादा छात्र होते नहीं हैं, ठीक है। ज़्यादा ज़्यादा होंगे तो बीस पच्चीस या फिर मैक्सिमम तो सौ छात्र होंगे, इससे ज़्यादा नहीं होंगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं और बाकी जो सीटें रह जाएंगी उसमें उसके लिए जो है इनको सेकेंड डे भी कंडक्ट कराना ही होगा। तो बाकी सारे जो भी छात्र जो किसी एक आध पॉइंट नंबर की वजह से कम रहेंगे तो ज़रूर आप सभी लोग आ, का जो है सेकेंड DV में लिस्ट में यहाँ पे नाम आ सकता है, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी जो आपको देनी थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। तो चलिए एक बार फिर से सभी साथियों को ढेर सारा कॉन्ग्रेचुलेशन। अब आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह की तैयारी कर लीजिए, जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको ज्वाइनिंग के टाइम पे लगते हैं उन सभी डॉक्यूमेंट्स की तैयारी कर लीजिए। तो चलिए ये वीडियो का एंड है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत। और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल बनाया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए धन्यवाद।